नमस्कार, JyotishIndrani में आपका स्वागत है। आज मैं आपको बताने वाली हूँ चतुर्भुज के बारे में। heart line और mind line के बीच में जो बनती है चतुर्भुज, उसके बारे में बहुत कुछ बताना ही है मुझे, तो इसीलिए आप मेरे साथ इस वीडियो में अंत तक बने रहें। देखिए, चतुर्भुज जो होते हैं उनके जो स्पेस होते हैं उससे हम लोग डिसाइड कर सकते हैं कि सामने वाले जातक कितना फेथफुल है, किस टाइप का है, उनके अंदर कितना माइंड से काम लेता है जातक, कितना अपने हार्ट से काम लेता है। तो इन सभी बातों को हम लोग चतुर्भुज जो होते हैं, इन दोनों के बीच जो बनते हैं, उनसे हम लोग डिसाइड करते हैं। तो हथेली में कैसे हम लोग पता करते हैं, तो देखिए होता क्या है, ये आपकी पाम है, ठीक है, ये हो गई आपकी जीवन रेखा जो कि आपकी प्राइमरी लाइनें होती हैं, ये हो गई आपकी mind line और ये होती है आपकी heart line. देखिए इस तरह से। तो इन दोनों के बीच जो चतुर्भुज होती है इनके बारे में आज मैं डिस्कस करूंगी। इन दोनों के बीच में, इन दोनों के बीच में इसी को हम लोग चतुर्भुज बोलते हैं, mind line और heart line के बीच में, यानी कि आपकी मंगल पर्वत और गुरु पर्वत दोनों के बीच में बनती है। तो अब आपको क्या करना है, देखना क्या है, जब आप हथेली को देखेंगे इस प्रकार से देखेंगे तो ये heart line और ये mind line देख पा रहे होंगे मेरी हथेली को इस प्रकार से, यहाँ यहाँ, ठीक है, इस तरह से heart line और mind line. तो इन दोनों के बीच में छोटी छोटी चतुर्भुज सुंदर बनी हुई हो, बहुत स्पष्ट बनी हुई, ये तो आपका उतना अच्छा नहीं है चतुर्भुज, बट इस प्रकार से बनी हुई हो, इस प्रकार से देखिए, इस प्रकार से बनी हुई हो, प्लस इधर से, जो देखने में काफ़ी सुंदर लगे। तो अगर चतुर्भुज सुंदर बनी हो और इस पर छोटी छोटी स्पष्ट रेखाएं, किसी तरह की स्पष्ट रेखाएं ना हो, इस प्रकार से, जैसे इस प्रकार से, इस प्रकार से, चाहे इस प्रकार से, इस प्रकार से, किसी भी तरह से आपको कोई भी स्पष्ट रेखाएं जो कि आपको दिख रही हो उस प्रकार की स्पष्ट रेखाएं नहीं हो, तो ऐसे जातक किस प्रकार के नेचर के होते हैं, ऐसे व्यक्ति होते हैं बहुत ही स्पष्टवादी होते हैं और इन लोगों के अंदर छल कपट नहीं होता है, बहुत ही फेथफुल होते हैं, बहुत ही cooperative होते हैं, हेल्पफुल होते हैं, मदद करने वाले होते हैं और बहुत ही उदार स्वभाव के होते हैं। जिन भी जातक के आप heart line और mind line के बीच में सुंदर सा चतुर्भुज बनते हुए देखेंगे या फिर उनके बीच में किसी तरह की भी लाइनें ना हो, तो ऐसे जातक इस प्रकार के होते हैं। वो कैसे होंगे, स्पष्टवादी होंगे, व्यवहारवादी होंगे, बहुत ही ज़्यादा cooperative होंगे, हेल्पफुल होंगे, उदार स्वभाव के होंगे, फेथफुल होंगे और straight forward होते हैं ना, कोई बात को स्पष्ट बोलना, घुमा फिरा के बोलने नहीं आएगा इन जातकों को। तो ये बहुत ही अच्छा साइन बोला गया है, एकदम से सुंदर सा चतुर्भुज हो तो एक कंडीशन। दूसरी कंडीशन क्या होती है, अगर दोनों रेखाओं के बीच का फर्क आप देखेंगे इस प्रकार से, मान लीजिए heart line है, ठीक है, आप देखिए इस तरह से आप चतुर्भुज देखेंगे इस प्रकार से, इस प्रकार से मान लीजिए जीवन रेखा है, ठीक है, यहाँ से चतुर्भुज निकलते हुए इस तरह से यहीं, यहाँ से इस तरह से मुड़ गई। इन दोनों के बीच का अंतर यहाँ पे आपको देखना है। यदि आपको शनि रेखाओं के बीच में दोनों का अंतर दिखे ज़्यादा, इस प्रकार से, इस प्रकार से देखिए ये, ये अंतर, ये शनि पर्वत के बीच में, तो ऐसे जातक थोड़ा सेल्फिश होते हैं, स्वार्थी होते हैं। देखिए जब भी आप देखेंगे इस तरह से हथेली को, तो इन दोनों के बीच जो होता है ना, यहाँ पे इन दोनों के बीच अंतर दिखे, ठीक है, यानी कि इधर तो अंतर होगा ही, इधर भी होगा, बट यहाँ पे ज़्यादा अंतर दिखे, ज़्यादा मतलब ऊपर की ओर हो, तो ऐसे जातक में थोड़ा स्वार्थ भावना ज़्यादा हो जाता है, स्वार्थी ज़्यादा हो जाते हैं ऐसे जातक। अपने मान हानि का भी ये लोग चिंता नहीं करते हैं कोई भी कार्य करने से पहले, क्योंकि शनि थोड़ा स्वार्थी बनाता है, आपको सेल्फिश बनाता है, तो यहाँ पे ये चीज़ हो जाती है। वही चीज़ आप देखेंगे इस तरह से, इस प्रकार से, मान लीजिए यहाँ पे इस तरह से गया हो और यहाँ पे इस तरह से कर्व ले ले mind line, या फिर heart line ही आपको देखिए इस तरह से, इस तरह से कर्व ले ले यहाँ पे इस तरह से। तो ये देखिए सूर्य पर्वत के नीचे यदि इस तरह से अंतर दिखे आपके heart line और mind line के बीच में, सूर्य पर्वत के नीचे अंतर दिखे, तो ऐसे जातक अपने मान प्रतिष्ठा को लेकर बहुत ही सजग होते हैं, बहुत ही ज़्यादा एक तरह से अपने मान सम्मान का ख्याल रखते हैं, स्वाभिमान का ख्याल रखते हैं। ऐसा कोई भी कार्य ऐसे जातक नहीं करते जिससे कि उनके मान सम्मान, उनके किसी तरह की इज्जत स्वाभिमान पे कोई ठेस पहुँचे, तो अपने मान सम्मान पे विशेष ध्यान रखते हैं ऐसे जातक, और कोई भी ऐसा कार्य नहीं करते जिससे इनकी मान सम्मान को हानि पहुंचे। क्योंकि यहाँ पे देखिए सूर्य लाइन के पास में आके इस तरह से अंतर हो रही है, ठीक है। अब देखिए एक कंडीशन क्या है, आपको देखना क्या है, heart line आपको इसी प्रकार से है सेम, और लेकिन mind line क्या है ना, आपको इस प्रकार से आके इस तरह से झुक के कर्व ले रही हो, या फिर आपके mind line एकदम से heart line के पास हो जाए, एकदम दोनों के बीच में बहुत ही कम दूरी हो, बहुत ही कम अंतर हो, यानी कि बहुत ही कम चतुर्भुज बना रही हो, तो इस तरह के व्यक्ति क्या होते हैं, कोई भी कार्य को लेके तर्क वितर्क से बहुत कम काम लेंगे। जैसे कोई भी कार्य को लेके वो भावना उनके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंस हो जाती है। तर्क वितर्क कब काम आती है, जब जातक अपने माइंड से काम लेता है। लेकिन यहाँ पे क्या हो जाती है, यहाँ पे आपको हार्ट से जातक ज़्यादा काम लेने लगते हैं, यानी कि अपने माइंड को हार्ट को सौंप दिया। यदि आपकी mind line बिल्कुल heart line के समीप हो जाए, कम दूरी बनाए, बिल्कुल heart line की ओर झुकाव ले लिए हो, तो ऐसे जातक में तर्क वितर्क करने की क्षमता कम हो जाती है, भावना की प्रधानता ज़्यादा हो जाती है। ये हो गया इसका मतलब, यानी कि इस प्रकार से देखेंगे कम दूरी हो तो चतुर्भुज का। अब देखिए एक कंडीशन क्या होता है, मान लीजिए ये तो आपका जीवन रेखा है, ठीक है, ये mind line है, यूं है, ठीक है। और कभी-कभी देखा गया है कि बहुत ही इस प्रकार से, इस प्रकार से जातक का heart line है, ठीक है, बहुत ही कम, बहुत ही कम स्पेस लेके इस तरह से बहुत ही कम स्पेस लिए हुए है। बट क्या होता है कि आपके heart line अपने जगह से नहीं बल्कि थोड़ा सा नीचे की ओर झुक जाए, यानी कि आपके मस्तिष्क की लाइन की ओर झुक जाए, लगे कि टच कर रही हो आपके मस्तिष्क लाइन को। जब भी आपके heart line आपके मस्तिष्क लाइन की ओर ज़्यादा झुकाव ले लिए हो या फिर थोड़ा कम स्पेस हो दोनों के बीच में, चतुर्भुज कम बना रही हो, तो ऐसे जातक क्या होता है कि उनके लाइफ में भावनाओं का कोई जगह नहीं होता है, हमेशा तर्क वितर्क, यानी ऐसे जातक अपने दिमाग से ज़्यादा काम करते हैं, अपने भावनाओं से बहुत कम काम करते हैं, तर्क वितर्क से कार्य करते हैं।
तो भावनाओं के लिए कोई भी जगह नहीं होता। और कभी-कभी देखा गया ऐसे जातक थोड़ा कंजूस टाइप के भी होते हैं, क्योंकि एकदम से दिमाग से काम लेते हैं ये जातक। तो ये हो गई एक कंडीशन। अब देखिए ये तो हो गई कि इस तरह से, बाकी आप देखिए एकदम से अच्छा सा हो mind line मतलब इस प्रकार से, और heart line बिल्कुल इस तरह से हो, ठीक है। तो इन दोनों के बीच में बहुत अच्छा चतुर्भुज बन रहा है, क्लियर चतुर्भुज बन रहा है, किसी तरह का कुछ भी निगेटिव चीज इसमें नहीं दिख रही है। तो ऐसे में क्या होता है, इस प्रकार से यदि फॉर्मेशन हो, इस तरह से अगर हथेली में कुछ योग बन रहे हो, इस प्रकार से चतुर्भुज हो, तो ऐसे जातक बहुत ही उदार स्वभाव के होते हैं। प्लस धन कमाने में ये लोग बहुत ही लीन होते हैं और बहुत अच्छे तरीके से धन कमाते हैं, बहुत अच्छे पॉजिटिव वे में धन कमाते हैं और उदारता इनके अंदर बहुत ज़्यादा होती है, बहुत ही अच्छे होते हैं और धन कमाने और अर्जित करने का बहुत ही शौक होता है इन लोगों को। एक होता है क्या, चलो दूसरे के धन का उपभोग करके हम लोग अपना शौक पूरा करते हैं। एक होता है कि ऐसे जातक अपना स्वयं का धन अर्जन करना और स्वयं को धन को खर्च करना स्वयं से, तो ये चीज़ होता है यदि इस दोनों के बीच में इस तरह से हो तो, सुंदर सा हो तो। तो देखिए इस प्रकार से होता है। चतुर्भुज के बारे में मैं बता रही हूँ, जो कि faithful sign होती है, जो आपके एक तरह से नेचर को बताती है, आप किस प्रकार के नेचर के हैं। और प्लस इन दोनों के बीच में ये चतुर्भुज जितनी अच्छी होती है उतनी अच्छी बोली गई है। तो आई होप आप लोगों को ये वीडियो समझ में आई होगी कि चतुर्भुज का क्या इंपॉर्टेंस हमारे लाइफ में होता है, यानी कि mind line और heart line के बीच में जो गैपिंग होता है उसे हम लोग चतुर्भुज बोलते हैं हथेली का। तो आई थिंक आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। यदि मेरे चैनल पर नए हैं तो आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार।